हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta, Hawks Educational Institute. स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, दूसरों के साथ नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो देखिए, आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ b.ed 2nd year का क्वेश्चन पेपर। और ये जो क्वेश्चन पेपर्स के क्वेश्चंस होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आप लोगों के लिए, बट इसका मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ क्वेश्चंस पे ही डिपेंड हो जाएं। आप लोग जो भी पढ़ रहे हो उसकी पूरी नॉलेज लें, अच्छे से पढ़ें। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप लोग पूछ भी सकते हैं। और जो बच्चे पर्सनल क्लासेस लेना चाहते हैं उनके लिए कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप व्हाट्सएप के ज़रिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करवाई जाएंगी। तो चलिए इसको देख लेते हैं हम। पेपर कोड है 17121, b.ed 2nd year का क्वेश्चन पेपर है ये, Mdu का 2022, knowledge and curriculum paper 1। 3 घंटे का पेपर होता है, 100 मार्क्स का होता है, 20 मार्क्स की थ्योरी होती है आप लोगों की, 3 घंटे। और इसमें जो 80 मार्क्स है वो आप लोगों का जो ए, अ, 80 मार्क्स की थ्योरी होती है, 20 मार्क्स का इंटरनल होता है। तो देखिए, इसमें जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है वो आप लोगों का शॉर्ट नोट्स का होता है, जो कि कंपलसरी है। उसके अंदर 4 शॉर्ट नोट्स आपको दिए गए होते हैं, तो टोटल 16 मार्क्स का होता है ये। तो देखिए, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है purpose of concept of knowledge, तो ज्ञान की अवधारणा से क्या अभिप्राय है। नेक्स्ट है इसमें मीनिंग ऑफ कॉन्क्रीट नॉलेज, मूर्त ज्ञान का अर्थ। नेक्स्ट है एडवांटेजेस ऑफ ट्रेडिशनल अप्रोच, परंपरागत दृष्टिकोण के लाभ। डी है इसके अंदर limitations of teacher centred curriculum, तो शिक्षक केंद्रित पाठ्यचर्या की सीमाएं। इसके बाद यूनिट 1 आ जाती है। यूनिट 1 में आपको दिया गया है explain in detail the sources of knowledge, तो ज्ञान के स्रोतों का विस्तारपूर्वक वर्णन कीजिए। और ये सारे क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किए हुए हैं डिटेल में, तो आप लोग सर्च करेंगे ना टॉपिक वाइज भी, जैसे sources of knowledge by Babita Gupta ma'am, तो आपको मिल जाएंगे पूरा। नेक्स्ट है इसमें describe the contribution of teachers in assimilation and dissemination of information of knowledge, तो सूचना और ज्ञान के एकीकरण और प्रसार में शिक्षकों के योगदान का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट इसके अंदर क्वेश्चन है आप लोगों का describe in detail the characteristics of universal knowledge, तो सार्वभौमिक ज्ञान की विशेषताओं का सविस्तार वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है इसमें discuss the main features of idealism, आदर्शवाद की मुख्य विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट है इसमें यूनिट थ्री, यूनिट थ्री के अंदर क्वेश्चन आपको दिया गया है describe in detail the meaning and definitions of curriculum, पाठ्यचर्या का अर्थ एवं परिभाषाओं का सविस्तार वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है इसके अंदर define principles of curriculum construction, पाठ्यचर्या निर्माण के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट इसके अंदर आ जाता है यूनिट 4, यूनिट 4 के अंदर क्वेश्चन आपको दिया गया है discuss the classification of curriculum design, पाठ्यचर्या पा-, प्रारूप के वर्गीकरण की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट इसके अंदर आ जाता है आपका suggest some useful suggestions for curriculum changes, तो पाठ्यचर्या परिवर्तन के लिए कुछ उपयोगी सुझाव दीजिए। तो इस तरीके से टोटल 9 क्वेश्चंस आप लोगों को दिए गए हैं। सभी क्वेश्चंस की अच्छे से प्रिपरेशन करें और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताएं। और अगर आप लोगों को वीडियोज़ इन्फॉर्मेटिव लगते हैं तब भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। तो मेरे साथ इसी तरीके से बने रहिए और चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, दूसरों के साथ नॉलेज को ज़रूर बांटिए। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अभी के लिए थैंक यू, धन्यवाद।